नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं जहां भी होंगे जैसे भी होंगे खुश होंगे। मैं कृष्णा अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं एक नया वीडियो लेकर के। आज हम बात करेंगे kinemaster एप्लीकेशन के बारे में। kinemaster एप्लीकेशन का आपने नाम सुना ही होगा। ये एक video editing एप्लीकेशन है जो एंड्रॉयड या मोबाइल में यूज किया जाता है। इससे हम थोड़ा बहुत साउंड भी एडिट कर सकते हैं, ऑडियो भी एडिट कर सकते हैं, बट बेस्ट एडिटिंग के लिए ये जो है ये वीडियो जो ये बेस्ट है ये video editing के लिए, साउंड एडिटिंग के लिए, साउंड एडिटिंग के लिए ऑडियो ऑडियो सिटी और एडोब ऑडियो वगैरह यूज कर सकते हैं। बाकी इसमें नॉर्मल साउंड एडिटिंग भी हो जाता है। बाकी सारा कुछ हम सीखेंगे। बढ़ते हैं वीडियो में आगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को अंत तक देखिए ताकि आप पूरा समझ सकें। तो हम स्टार्ट करते हैं। जब हम kinemaster एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके का आ, खुल के आता है यूजर इंटरफेस। और जो आप इस दो तरीके, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप प्ले स्टोर से जा कर के इसको Download भी कर सकते हैं। बट प्ले जो फ्री, इसका दो ऑप्शन आता है, एक फ्री और एक प्रीमियम। फ्री आप फ्री वाला यूज कीजिए, अगर आपको पसंद आता है तो आप प्रीमियम यूज कीजिएगा। मुझे लगता है फ्री में ही सब कुछ मिल जाता है, कुछ एक्स्ट्रा थिंग्स हैं जो आपको आ, इस प्रीमियम ऑप्शन में मिलता है, बाकी फ्री वाला ही बेस्ट है। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। और वीडियो में जो ये आपने यूज़र इंटरफेस देख लिया, इस तरीके का जब वो आप kinemaster ओपन करेंगे तो कुछ खुल के आएगा। यहाँ का सेटिंग, यहाँ का सेटिंग्स समझते हैं। ये काइन, ये लोगो है kinemaster का है, फैक्स है कंपनी को, ये कुछ न्यू है, जो न्यू अगर कुछ ये लॉन्च करता है तो यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको मिल जाता है। ये सेटिंग्स है, सेटिंग्स में हम क्लिक करते हैं। सेटिंग्स में आप सारा कुछ डिफ़ॉल्ट ही छोड़ दें, कुछ भी इसमें आपको ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो यहाँ से फाइल लोकेशन वगैरह चेंज कर सकते हैं कि आपको कहाँ पे आपका फाइल सेव करना है, कहाँ पे आपका फ़ोटो सेव करना है, जो आप इस kinemaster में यूज करेंगे, यूज करेंगे या फिर आप kinemaster से एक्सपोर्ट करेंगे, import नहीं एक्सपोर्ट करेंगे। और ये एक, एक एडवांस और एक्सपेरिमेंटल सेटिंग है, इसमें आप एक चेंजिंग कर सकते हैं। आपका अगर मोबाइल सपोर्ट करता हो तो आप यहाँ से इसका जो सेविंग जो एक्सपोर्ट करेंगे तो वहाँ सिक्सटी एफ पी एस का रिकॉर्डिंग आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं, रेंडरिंग कर सकते हैं। अगर डिफ़ॉल्ट इसका थर्टी एफ पी एस होता है, आप इसको इनेबल करेंगे तो ये सिक्सटी एफ पी एस पे हो जाएगा। अगर मोबाइल, ये मोबाइल पे डिपेंड करता है, तो आप ये चेक कर लीजिएगा आपका मोबाइल सपोर्ट करता है या नहीं। चेक करने के लिए कुछ नहीं है, आपका time take thirty F P S enough होता है, बट मैं सिक्सटी एफ पी एस करके रखा हूँ। आप चाहें तो थर्टी एफ पी एस रख सकते हैं, बेस्ट ऑप्शन है थर्टी एफ पी एस। तो इसको आप डिफ़ॉल्ट छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप कुछ और देखेंगे, ये क्रिएट न्यू है, जो हम यहाँ पे क्लिक करके नया video editing के लिए प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। ये Get Projects है। Get Projects क्या है, कुछ बना बनाया प्रोजेक्ट्स है kinemaster जो डिफ़ॉल्ट में आपको देता है। आप यहाँ से चाहें तो जा कर के इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ प्रोजेक्ट बन के आ जाएगा। इसके लिए आपको इंटरनेट का ज़रूरत पड़ेगा। अगर इंटरनेट नहीं है तो ये Get Projects आप यूज नहीं कर सकते। और यहाँ पे कुछ जैसे मैं आपको एक प्रोजेक्ट चला कर दिखाता हूँ। आप सिर्फ प्रोजेक्ट में अपना वीडियो या फ़ोटो एक डाल देंगे और आपका प्रोजेक्ट रेडी होकर आ जाएगा। छोटा-छोटा एक क्लिप्स में बना हुआ प्रोजेक्ट है। मैं एक प्रोजेक्ट चलाकर आपको दिखाता हूँ। इंट्रो में जाता हूँ या जो भी आपको सेलेक्ट करना है यहाँ से कर लीजिए। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया तो देखिए ये कुछ इस तरीके से आप यहाँ वहाँ पे तो आप यहाँ पे जो उनका जी किसी का वीडियो था उस वीडियो को डिलीट करके सिर्फ अपना वीडियो पुट कर देंगे तो साउंड और जो इफेक्ट्स है वो सेम आ जाएगा आपको। तो ये बना बनाया प्रोजेक्ट रहता है, इस आप उसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद ये प्रोजेक्ट्स है जो आप कुछ यहाँ पे पहले बनाएंगे और उसको ये यहाँ से आप चाहें तो उसको दोबारा जा कर के एडिट कर सकते हैं। मैंने कुछ पहले एडिट वगैरह किया है प्रोजेक्ट, तो यहाँ पे वो प्रोजेक्ट मेरा शो हो रहा है। उसके बाद ये एसेट स्टोर है। एसेट स्टोर जो इनका डिफ़ॉल्ट एसेट स्टोर होता है, आप यहाँ से इसको जा कर के यूज कर सकते हैं। एसेट स्टोर में क्या है, ये आपको कुछ वीडियो यहाँ पे है जो इसके बाद कुछ न्यू अगर ये लॉन्च करते हैं तो यहाँ पे दिखाते हैं। ये इफेक्ट्स है जो आप इफेक्ट्स अपने वीडियो में लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ट्रांजिशन का इफेक्ट्स है, सारा कुछ हम स्टिकर है, ये सॉन्ग है, म्यूजिक है सॉरी। उसके बाद ये sound effects है, सॉन्ग और म्यूजिक एक ही है। ये sound effects है। इसके बाद कुछ क्लिप graphics है इस, और यहाँ पे कुछ वीडियो बनाया है जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि आप उसको यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये कुछ इसके इमेजेस हैं जो आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ text के फॉन्ट्स दिए गए हैं जो आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से कुछ सेटिंग यहाँ पे इफेक्ट्स दिए गए हैं, आप इसको एसेट स्टोर से यूज कर सकते हैं। वीडियो में हम बताएंगे कैसे यूज करना है। बाकी मैं आपको अभी आज मैं सिर्फ यूज़र इंटरफेस के बारे में बताऊंगा और बेसिक बताऊंगा। बाकी मैं तीन चार और वीडियो बना करके पूरे kinemaster को समझा दूंगा। एक में अगर मैं बताने गया तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं एक में नहीं तीन चार वीडियो बना करके आपको सारा कुछ दिखा दूंगा। और एक इसके जो चैनल्स हैं, जो इसके डिफ़ॉल्ट मतलब इस kinemaster के जो ऑफिशियल चैनल हैं यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, यहाँ से आप जाकर के उसको फॉलो कर सकते हैं। ये कुछ ऐप रिकमेंड करता है जो kinemaster का ही है, आप यहाँ से चाहें तो इसको Download कर सकते हैं। इसमें कुछ इफेक्ट्स, बीट सिंक्रोनाइजेशन है, कुछ स्पीड रैंपिंग है, कुछ वीडियो में एक्स्ट्रा फंक्शंस आप डालने के लिए डिफ़ॉल्ट फंक्शंस आते हैं जो आप डालने के लिए यूज कर सकते हैं। तो बस इतना ही इसके इंटरफेस पे है।
फर्स्ट इंटरफेस पे। यहाँ से हम अब हम क्रिएट न्यू को देखेंगे। क्रिएट न्यू पे जब हम क्लिक करेंगे तो एक कुछ तरी-, कुछ यहाँ पे आपको सेटिंग्स आ जाएगा जो आपके video editing का सेटिंग्स होगा। तो ये video editing का साइज़ है, एस्पेक्ट रेशियो बोलते हैं इसको, रिजोल्यूशन का साइज़ बोल सकते हैं। तो ये सिक्सटीन इस टू नाइन हम यूट्यूब के लिए यूज़ करते हैं, ये नाइन इस टू सिक्सटीन भी यूट्यूब के लिए भी यूज़ करते हैं और फेसबुक और इंस्टाग्राम के लिए भी यूज़ करते हैं। ये आपको नाइन इस टू सिक्सटीन का मतलब मोबाइल जब आप सीधा करके देखते हैं तो फुल स्क्रीन पे जो आपको दिखता है मोबाइल की तरह, वो आपको nine is to sixteen ratio बोलते हैं। और सिक्सटीन इस टू नाइन जब मोबाइल को आप टेढ़ा करके या आप उसको बोल सकते हैं हॉरिजॉन्टल देखते हैं तो जो दिखता है वो जैसे आप टीवी देख रहे हैं या कुछ भी देख रहे हैं तो सिक्सटीन इस टू नाइन के रेशियो में आएगा। और ये मोबाइल में देख रहे हैं तो नाइन इस टू सिक्सटीन के रेशियो में आएगा। यूट्यूब के लिए सिक्सटीन इस टू नाइन हम मोस्टली यूज करते हैं, बाकी कुछ अब नाइन इस टू सिक्सटीन भी कर रहे हैं मोबाइल को मोबाइल में समझाने के लिए। ये अभी इंस्टाग्राम के लिए वन इस टू वन और बाकी सारे हैं। आप जिस भी रिजोल्यूशन में चाहें, जिस भी एस्पेक्ट रेशियो में चाहें, जो भी अपने वीडियो का साइज चाहें उसमें आप उसमें आप इसको वीडियो को अपने एडिट कर सकते हैं। ये फ़ोटो का डिस्प्ले फ़ोटो है जो आप फ़ोटो import करेंगे अपने प्रोजेक्ट में, उसका बोल वो साइज़ डिस्प्ले क्या करेगा आपके प्रोजेक्ट में उसका दिखा रहा है। ये डिफ़ॉल्ट जो दिया हुआ है आप चेंज कर सकते हैं, यहाँ से फिल कर सकते हैं या रैंडम कर सकते हैं या फिट कर सकते हैं, जो आपको सेटिंग चाहिए फ़ोटो वो कर सकते हैं। ये फ़ोटो का ड्यूरेशन है कि अगर आप फ़ोटो अपने वीडियो में डालते हैं तो कितने सेकंड तक वो फ़ोटो आपको वहाँ पे दिखे। तो डिफ़ॉल्ट में 4.5 है, आप इसको चाहें तो घटा बढ़ा सकते हैं। और यहाँ पे ये आप जब import करेंगे प्रोजेक्ट का तो कौन से फाइल को सपोर्ट करेगा वो लिखा हुआ है, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो इस तरीके ये इसका है। जब आप प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो प्रोजेक्ट का कुछ बेसिक सेटिंग्स है। इसके बाद हम नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। मैंने sixteen is to nine ratio select किया क्योंकि मैं यूट्यूब के लिए कर रहा हूँ। इसके बाद जब नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे आपका मीडिया ब्राउज़र में लेकर के आपको आ जाएगा। तो मैं इसको आप यहाँ से चाहें तो किसी इमेज को, चाहे तो किसी चाहे तो किसी वीडियो को आप यहाँ से डायरेक्टली अपने प्रोजेक्ट में ले जा सकते हैं। मैं करके दिखा देता हूँ। चलिए इसको मैं ले, ये अच्छा ये आप वीडियो और फ़ोटो कैसे समझेंगे, इसमें जब ब्राउज़ करेंगे तो ए वाला साइन जब बना रहे जिस पे वो आपका वीडियो रहेगा और ए वाला जो साइज बना रहेगा तो ये आपका फ़ोटो रहेगा। आप यहाँ से समझ सकते हैं। तो मैंने एक फ़ोटो लिया, एक वीडियो, सॉरी हाँ वीडियो लिया और यहाँ से क्लिक कर दिया तो हमारा ये यहाँ पे लेकर के आ गया। आप देख रहे हैं एक फ़ोटो मैंने सेलेक्ट किया था और एक वीडियो क्लिप सेलेक्ट किया था, ये आ गया। मैं इसको अभी दोनों को डिलीट कर देता, डिलीट करके कर दे रहा हूँ, इसको डिलीट कर दे रहा हूँ और दोनों को मैंने डिलीट कर दिया।
आपको बैक जाकर दिखाता हूँ। बैक जाएंगे तो यहीं पे आ जाएगा क्रिएट न्यू पे। क्रिएट न्यू पे जब क्लिक करेंगे तो ये आएगा सिक्सटीन टू नाइन। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आप चाहें तो जो मैंने आपको बताया वीडियो या इमेज आप इंपोर्ट कर सकते हैं अपने प्रोजेक्ट में। यहाँ इसको मैं क्लिक करता हूँ ताकि आपको ये समझ में आए कि वहाँ जो मीडिया ब्राउज़र मैंने वहाँ से लिया था, आप चाहें तो उसको वहाँ पे, यहाँ पे चाहें तो आप नेक्स्ट, यहाँ पे चाहें तो आप इसको बंद करके और यहाँ से आप कैसे लेंगे, तो उस इस ये यहाँ से जा कर के फिर से हम वही चीज़ उसी फाइल में चले जाएंगे जहाँ से हमें अपना वीडियो या पिक्चर लेकर आना है। तो मैं सबसे पहले आपको इंटरफेस समझा देता हूँ। इसको हम व्यू पोर्ट बोलते हैं, जहाँ पे आप अपना वीडियो इंपोर्ट करते हैं तो आपका वीडियो चलता हुआ या रुका हुआ दिखता है। इसको हम टाइमलाइन बोलते हैं, जो वीडियो का टाइम कितने से, ये इसको प्ले हेड बोलते हैं, रेड वाले को प्ले हेड बोलते हैं। और ये आपका टाइमलाइन है, ये पूरा इस पे टाइमलाइन पे आपका दिखाएगा कि किस सेकंड पे आपका वीडियो यहाँ पे प्ले हो रहा है। जैसे अभी कोई वीडियो नहीं है तो यहाँ पे अभी नहीं दिखा रहा है, बट आपको यह दिखाएगा। चलिए, हाँ, तो ये टाइमलाइन हो गया। ये इसका कुछ इंटरफेस है जहाँ से आप वीडियो को इंपोर्ट, साउंड को लेयर और इंपोर्ट कर सकते हैं। बाकी ये सेटिंग्स हैं और ये बैक जाने का है। तो मैं ये पहले दिखा देता हूँ इसका सेटिंग्स। सेटिंग्स में जाएंगे तो ये ऑडियो का सेटिंग है। ये मास्टर वॉल्यूम ऑन करके रख सकते हैं आप। मास्टर वॉल्यूम का मतलब होता है जो आप बोल रहे हैं वही आपका मास्टर वॉल्यूम है। यहाँ पे प्रोजेक्ट मास्टर वॉल्यूम है जो हंड्रेड परसेंट है, आप चाहें तो इसको बाद में बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे हंड्रेड ही रहेगा। इसके बाद ये ऑडियो का प्रॉपर्टी है। आप audio fade in start of project means क्या हुआ, ऑडियो फेड मीन्स धुंधला या कम, इस तरीके से कर सक समझ सकते हैं कि कम होना मतलब अगर आप जब आपका प्रोजेक्ट वीडियो स्टार्ट होगा तो ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए आपका साउंड कम होगा, सडन तेज़ी से स्टार्ट नहीं होगा, धीरे धीरे स्टार्ट होगा, ऐसा दिखा रहा है। और जब एंड होगा तो भी आपका ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए, टू सेकेंड्स के लिए, या जो भी आप करके रखेंगे, यहाँ जितना बढ़ा के घटा के रखेंगे, यहाँ से आप इनेबल करें इसको, और चाहें तो आप इसको घटा बढ़ा सकते हैं। तो इस तरीके से डिप आप इसको सेटिंग्स को चेंज कर सकते हैं और सेट कर सकते हैं। ये भी कि आपका साउंड शुरू में स्टार्ट में तेज़ आए या कम आए, कितने सेकंड्स के लिए आए या अंत में कम आए ते और ज़्यादा आए, कितने सेकंड्स में कम हो, इस तरीके से अपना यहाँ सेटिंग कर सकते हैं। वीडियो में भी same fade in fade out है कि आप वीडियो धुंधला स्टार्ट करना चाहते हैं और अंत में भी धुंधला रखना चाहते हैं तो कितने सेकंड्स के लिए रखना चाहते हैं, इस तरीके से आप यहाँ से कर सकते हैं। ऑडियो वीडियो सेम एडिटिंग का है। आपको फ़ोटो ड्यूरेशन जो मैंने आपको पहले भी बताया था सेटिंग्स में, ये फ़ोटो का ड्यूरेशन है, यहाँ से भी आप कर सकते हैं फ़ोटो के ड्यूरेशन को सेट और उसका कैसा दिखे, fit in screen, full screen और रैंडम, वो आप कर सकते हैं। तो ये प्रोजेक्ट सेटिंग हो गया आपका ऑडियो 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 वीडियो और एडिटिंग का। मैं इसको बंद करता हूँ।
उसके बाद ये बैक जाने का है, ये अंडो है। अंडो मीन्स एक स्टेप पीछे जाना और ये साइन जो है रीडो का है, मीन्स रीडो मीन्स एक स्टेप आगे आना। ये आपको बाद में अगर आप जानते ही होंगे, बहुत अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं तो इस बात को जानते होंगे और वीडियो में मैं आगे बता भी दूंगा। उसके बाद ये एसेट स्टोर है जो मैंने पहले आपको दिखा दिया था स्टार्टिंग में, जब आप ओपन करते तो वहाँ भी एसेट स्टोर होता है और यहाँ से भी आप उसी स्टोर में जा सकते हैं। इसके बाद ये मीडिया का है जो मैंने आपको बताया था, आप जब सिक्सटीन टू नाइन या जो भी आपका प्रोजेक्ट का या वीडियो का रेजुलेशन सेट करके, साइज़ सेट करके जब आप ओके करते हैं तो आपको कुछ वीडियो में ले जाता है, वही यहाँ से भी जा सकते हैं। तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखिए वहीं पे हम आ गए। यहाँ पे भी कुछ ऑप्शंस हैं, आप इसको यूज करना है चाहें तो कर सकते हैं। कैसे, ये तो आपका एसेट स्टोर का है जो आपको मैं सेटिंग्स में भी बता चुका हूँ, अभी भी बताया था। ये वाला है पिक्चर को या वीडियो को अरेंज करने के लिए। कैसे, यहाँ से आप जब इस पर क्लिक करके रखेंगे तो पिक्चर वीडियो दोनों दिखेगा, इस पे करेंगे तो सिर्फ पिक्चर्स दिखेगा और इस पे अगर क्लिक करते हैं तो सिर्फ वीडियो दिखेगा। तो समझ गए, यहाँ से आप चाहें वीडियो और पिक्चर दोनों दिखने के लिए ऑप्शन है, सिर्फ पिक्चर के लिए है और वीडियो के लिए, ये वीडियो के लिए जो मैंने पहले बताया था कि वीडियो का ये सिंबल रहेगा अगर आप, और ये पिक्चर का सिंबल रहेगा और ये दोनों का मिक्स है। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और इससे आप असेंडिंग और डिक्रीजिंग और इंक्रीजिंग ऑर्डर में रख सकते हैं। ये भी सिर्फ अरेंज करने का है, बाकी कुछ नहीं है। पुराना और नया, नया नया पुराना नया, इससे आप सेटिंग कर सकते हैं। तो सिर्फ ये लाइब्रेरी को, इसको आप लाइब्रेरी बोल सकते हैं, मीडिया लाइब्रेरी। तो इसको मीडिया लाइब्रेरी को अरेंज करने के लिए दोनों सेटिंग का यूज किया जाता है। चलिए मैं एक यहाँ से वीडियो को इंपोर्ट कर लेता हूँ। मैं इस वीडियो को इंपोर्ट कर लिया, कर लेता हूँ, या और एक पिक्चर वीडियो का इंपोर्ट कर लिया, एक पिक्चर को भी इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो इस पिक्चर को मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ और एक वीडियो को और एक इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो ये तीन वीडियो को मैंने, ये दो वीडियो और एक पिक्चर को, को इंपोर्ट कर लिया। इसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस जो आपका ये मास, मास्टर क्लिप है और मास्टर लेयर बोलिए, मास्टर क्लिप बोलिए या मास्टर लेयर इसको बोल सकते हैं। इस पर हम क्लिक करेंगे और ये यहाँ पे आ जाएंगे। अच्छा, एक चीज़ और, ये जो है जो आप पहला वाला है ये मास्टर क्लिप है, इसको आप समझ लीजिए कि जो पहला ऊपर वाला रहता है इसको हम मास्टर लेयर या मास्टर क्लिप बोलते हैं। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, मैं ये आपको लैपटॉप पे समझाने के लिए कर्सर का यूज़ कर रहा हूँ, आप इसको मोबाइल पे भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे अभी मैं आगे पीछे कर रहा हूँ कर्सर से, लेफ़्ट क्लिक कर करके और मैं इसको होल्ड करके ऐसे कर रहा हूँ। आप मोबाइल से भी कर सकते हैं। मोबाइल में आप कैसे कर सकते हैं, आप उस पर फिंगर रखेंगे और आगे पीछे करेंगे। देखिए मेरा फिंगर रख कर आपको ये दिख रहा है, ये फिंगर है मेरा, ये फिंगर से आगे पीछे हम कर सकते हैं और दो फिंगर से इसके साइज़ को हम घटा बढ़ा सकते हैं। आप देख रहे होंगे इसके साइज़ को हम घटा बढ़ा सकते हैं दो फिंगर रख करके। मैं सिर्फ मोबाइल लैपटॉप पे की यूज करके आपको दिखा रहा हूँ ये, ताकि आपको समझ में आए। मैं एक चीज़ एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे मैं अगर मीडिया के बारे में समझाना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं अगर कर्सर रख रहा हूँ तो आपको दिख रहा है कि ये मीडिया पे मैंने कर्सर रखा है। तो मीडिया पे मैंने कर्सर रखा है, दिख रहा है। मगर अगर मैं मोबाइल में ये कर्सर को आउट कर देता हूँ और सिर्फ कर्सर को मैं नीचे गायब यहाँ पे रख देता हूँ और मोबाइल से समझाना चाहूँगा कि ये मीडिया है, मीडिया में हम जाना है तो हम कैसे समझा सकते हैं, नहीं समझा सकते। मैं बोलता रहूँगा और क्योंकि जैसे ही मैं क्लिक करूँगा कि ये मीडिया है, ये ऐसा ये हो जाएगा, उस पर क्लिक होकर के हमें मीडिया फाइल में ले जाएगा। लेकिन मैं कर्सर पे रख के बता सकता हूँ कि ये मीडिया फाइल है, इसलिए मैं सिर्फ मोबाइल में यूज कर रहा हूँ। उसका बेस्ट यूज, सॉरी लैपटॉप में आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ, इसका बेस्ट यूज मोबाइल में ही है और मोबाइल में, में ही एडिटिंग करना इसका इसमें बहुत ही कंफर्टेबल होता है। लैपटॉप में इसमें अगर आप यूज करके आप एडिटिंग करेंगे तो कंफर्टेबल नहीं होगा। तो आप मोबाइल यूज कर में ही इसको यूज करें, आप लैपटॉप में आपको जैसा कंफर्टेबल फील हो, लेकिन मुझे लगता है मोबाइल में ये कंफर्टेबल फील होता है। ओके, तो मैंने ये बता दिया। अब मैं कुछ इधर का आ, आ, कुछ यहाँ पे सेटिंग्स बता देता हूँ। जैसे मैंने चलिए ये आपको ये वाला पार्ट वीडियो का डिलीट कर दिया यहाँ से। यहाँ इसको जब हम सिलेक्ट, यहाँ सिलेक्ट नहीं करेंगे तो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा जो अलग-अलग है, और इस तरीके का जब, लेकिन हम जब सिलेक्ट करेंगे तो देखेंगे ऑप्शन सारा चेंज हो जाएगा। खैर मैं इसको डिलीट कर रहा हूँ, यहाँ से डिलीट कर दिया। अभी मैं दो, एक वीडियो और एक फ़ोटो यहाँ पे इमेज रखा हूँ, आपको अब मैं दिखाता हूँ। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो दूसरे प्रॉपर्टी आएंगे, चाहे वीडियो करें चाहे पिक्चर को करें, दोनों पे दूसरा प्रॉपर्टी आ जाएगा। मैं इस पर अभी आपको सिर्फ इसका इंटरफेस समझाने का कोशिश कर रहा हूँ। तो ये आप समझ गए कि ये टाइमलाइन है, जहाँ मैंने जो आपको पहले बता दिया था, ये प्ले हेड है, ये आपका वीडियो और ये आपका वीडियो का व्यू पोर्ट है, जहाँ पे वीडियो इमेज जो भी आप लाते हैं एक्सपो इंपोर्ट करके वो दिखेगा। और इसका ये जो जो यहाँ पे आप जो भी ऑपरेशन करते हैं, जो भी आप यूज करते हैं उसका है। और यहाँ पे भी उस, कुछ ऑप्शंस है, यहाँ पे भी कुछ ऑप्शंस है। तो ये आप समझ गए बैक जाने का है, ये आप समझ गए कि एक स्टेप पीछे जाना अंडो बोलते हैं और एक स्टेप आगे आना रीडो बोलते हैं। उसके बाद ए वाला ऑप्शन हम समझने का कोशिश करेंगे। इस पर जब हम क्लिक करेंगे, हम फिंगर टच करेंगे तो ये हमें तीन ऑप्शन देगा, एक कैप्चर एंड सेव, एक capture and add as a clip, एक capture and add as a layer. Capture and save करने का मतलब है स्क्रीनशॉट लेना। सिंपली आप इस कैप्चर एंड सेव पे क्लिक करेंगे, आपका एक स्क्रीनशॉट देखिए लेकर के जाके गैलरी में सेव कर दिया।
ये इस पर फिर क्लिक करेंगे। दूसरा वाला है capture and add as a clip. Capture means फिर से स्क्रीनशॉट लेगा, बट इसको add as a clip add करेगा। मैंने आपको बताया था क्लिप क्या होता है। ए वाला जो है हमारे मास्टर क्लिप है जो हमने सबसे पहले ऐड किया था। ये ये लाइन फर्स्ट लाइन जो रहेगा टाइमलाइन पे वो आपका मास्टर लेयर और मास्टर क्लिप रहेगा। हमेशा याद रखिएगा जो फर्स्ट वाला लाइन है वो आपका मास्टर लेयर या मास्टर क्लिप है। तो capture and add as a clip, जिस भी आप लेयर पे या मास्टर क्लिप पे आप जहाँ पे क्लिक यहाँ पे प्ले हेड को रखे हैं तो आपको इस, इस सीन को ये कैप्चर करेगा, स्क्रीनशॉट में कैप्चर करेगा। कैप्चर एंड सेव में भी इसी इसी सीन को कैप्चर करेगा और कैप्चर यहाँ capture and add as a clip में भी इसी सीन को सिलेक्ट करेगा। तो हम यहाँ capture and add as a clip करते हैं। आप देखिए क्या होगा, टाइमलाइन पे देखिएगा। ये देखिए जो मैंने बोला था कि उस सीन को, तो उसी सीन को इसने कैप स्क्रीनशॉट लिया और clip as a clip add कर दिया। हम यहाँ पे ऑप्शन आ रहा था capture and add as a clip, तो जिस हमने मास्टर टाइम यहाँ टाइमलाइन पे सिलेक्ट किया और यहाँ जो हमने लिया तो ये clip as a clip add कर दिया। ये क्लिप हो गया हमारा पिक्चर है, पहले ये भी क्लिप है, हम यहाँ पे तीन क्लिप हो गया, एक फ़ोटो वाला क्लिप है, एक जो हमने अभी ऐड किया था वो वाला है, और एक जो हमारा वीडियो है मास्टर क्लिप जो है। तो ये फर्स्ट लाइन जो होता है मास्टर क्लिप लाइन और मास्टर लेयर होता है। अब इसमें तीसरा ऑप्शन समझेंगे, capture and add as a layer. Layer, layer का मतलब मैं सिंपल भाषा में आपको समझाने का कोशिश करता हूँ। लेयर मीन्स परत दर परत डालना। परत मीन्स एग्जाम्पल के लिए आप एक पेज पे दूसरा पेज डालते जाते हैं, तीसरा पेज डालते जाते हैं। रो जैसे एक आपने रोटी लिया, रोटी के ऊपर फिर रोटी, रोटी के ऊपर फिर रोटी, रोटी तो हम तीन रोटी डाल दिए तो हम बोल सकते हैं कि एक रोटी पे हमने दो और रोटी का लेयर डाल दिया। और इसको समझने के लिए हम यहाँ पे अभी क्लिक करेंगे, आपको समझ में आएगा। Capture and add as a layer पे क्लिक किया, देखिए ये क्या हुआ, हमने यहाँ पे प्ले हेड को डाला था तो यहाँ के सीन को इसने कैप्चर किया, यहाँ के फ़ोटो को इसने कैप्चर किया और इस पिक्चर इस पिक्चर के ऊपर जो यहाँ पे दिख रहा है पीछे वाला पिक्चर, इस पिक्चर के ऊपर इस पिक्चर को इसने डाल दिया। ये लेयर है। अब देखिए ये इसको हम एक दूसरा पिक्चर है, ये पीछे वाला पिक्चर नहीं है, आपको क्लिक देखिए ये दूसरा पिक्चर है, हम इसको सिलेक्ट करेंगे तो इसको हम लेयर बोले, मतलब इस लेयर के ऊपर जो मास्टर लेयर है, इस मास्टर क्लिप है, इसके ऊपर इसने एक दूसरा लेयर डाल दिया, इसी को हम लेयर बोलते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि लेयर क्या होता है। तो ये लेयर हो गया, इसको हम इसके साइज़ को घटा बढ़ा सकते हैं। आप चाहे तो फिट स्क्रीन, फुल स्क्रीन जो सेटिंग है वो आपको बताया था, वहाँ से किए रहेंगे तो वैसे हो जाएगा। और चाहे मैं बत, बा, हम बाद में भी बात करेंगे, बट ये लेयर समझ गया कि एक के ऊपर दूसरा लेयर, दूसरे क्लिप को या पिक्चर को या वीडियो को डालने को हम लेयर बोलते हैं। दूसरे ये और फर्स्ट लाइन जो है वो मास्टर लेयर है, मास्टर क्लिप है, और सेकंड वाला जो है, थर्ड वाला जो होगा सारा लेयर होगा।
तो अभी मैं लेयर को डिलीट करता हूँ और ये आपने समझ गए तीनों ऑप्शन यहाँ से, ये सेटिंग्स आप समझे हुए हैं। ये जो है ये सिर्फ इस व्यू पोर्ट को जो है, ये व्यू पोर्ट टाइमलाइन इसको चेंज करेगा। बहुत लोग कोई ऐसा यूज करने में कंफर्टेबल नहीं हो रहा होगा तो चेंज करके आपको सिर्फ दे देगा। आपके बड़ा स्क्रीन पे यहाँ पे आपका टाइमलाइन दिखेगा, बस इतना ही है और कुछ नहीं है। इसको व्यू पोर्ट को और टाइमलाइन को आप देखने के लिए इस अलग तरीके से इसको यूज कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ नहीं, बाकी यहाँ जब करेंगे तो यहाँ पे प्ले वाले का ऑप्शन कुछ आ जाएगा। चलिए मैं हमसे हम बेसिक में चलते हैं, डिफ़ॉल्ट जो इसका है ये बेहतर है। इसके बाद ये तीसरा ऑप्शन है, ये तीसरा ऑप्शन क्या है, तो इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो ये सीधा अंत में लेकर चला जाएगा वीडियो के। जैसे मैं अभी यहाँ पे हमारा देखिए प्ले हेड, और ये प्ले हेड अंत में आ जाएगा टाइमलाइन पे, और यहाँ पे वीडियो में भी अंत का सीन दिखेगा सीधा। मैं हमने इस पर क्लिक किया तो ये अंत पे आ गया। अंत पे ये अंत पे आने का मतलब है हमारे पास यहाँ तीन क्लिप्स हैं, इसलिए चूँकि हमारा यहाँ प्ले हेड यहाँ पे था, यहाँ पे था, इसलिए हमें इस क्लिप के अंत में लेके आया, नहीं कि एकदम अंत में लेके आया। तो जब इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये उस क्लिप के अंत में लेकर आ जाएगा। जैसे अगर हम इसको सिलेक्ट करेंगे और तब आप क्लिक करेंगे तो उसके लेकर आ जाएगा। तो इस तरीके से ये काम करता है। बाकी यहाँ पे एक छोटा सा कॉर्नर में आप देखेंगे, इसमें तीन चार ऑप्शन और हैं जो हम सीखेंगे। ये जो इस पर क्लिक करेंगे तो एकदम से जैसे ही इस पर सिंपल क्लिक करेंगे तो ये पूरे वीडियो के अंत में लेकर आएगा। इस पर क्लिक करेंगे तो जो क्लिप सेलेक्ट किए रहेंगे उसके अंत में लेके आएगा, और इस पर अगर क्लिक कर, अगर सेलेक्ट करेंगे तो पूरे इसमें भी वही हो रहा है, पूरे ये देखिए तीनों में ये ऑप्शन जो काम करता है वही ऑप्शन ये भी करता है। अब बट इस पर यहाँ पे एक ऑप्शन है, आप देखिए यहाँ पे इस पे जब क्लिक करके होल्ड करके रखेंगे तो ये तीन ऑप्शन यहाँ पे और लेके आएगा। ये आता है move to the previous point, move to the beginning, move to the end. अभी move to the previous point, previous point पे इसका क्या होगा, इस क्लिप का जो लास्ट वाला सी पार्ट होगा वही इसका प्रीवियस, वहीं से यहाँ पे आया है। तो हम इस पर क्लिक करेंगे तो ये move to the previous point पे आ गया। फिर इसको क्लिक करके होल्ड करके रखेंगे, मूव टू द बिगनिंग मतलब बिगनिंग में लेकर आ जाएगा। और इसको जब होल्ड करके रखेंगे move to the end means move to the end आ जाएगा। तो आप समझ गए होंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो जो क्लिप रहेगा वहाँ पे उसके एंड में लेके आएगा, जो भी क्लिप रहेगा फुल टाइमलाइन के अंत में नहीं लेके आएगा। लेकिन इसको होल्ड करके अगर रखते हैं और ये तीन ऑप्शन यूज करते हैं, मूव टू द एंड, तो मूव टू द एंड में लेके जाएगा। फिर से क्लिक करके होल्ड करके रखते हैं, move to the previous point और move to the beginning, beginning means एकदम से स्टार्टिंग में लेके चला जाएगा। और move to the previous point, previous point है नहीं कुछ, आफ्टर पॉइंट है, तो यहाँ पे कुछ और क्लिक नहीं हुआ। लेकिन अगर आप यहाँ रख के और तब move to the previous point करते हैं तो यहाँ पे लेके जाएगा। तो आप समझ गए होंगे तीनों ऑप्शन। अब इस तरफ बढ़ते हैं, इसमें कुछ ऑप्शन है, यहाँ पे हम देखते हैं। यहाँ पे क्या है, ये मीडिया है, ऑडियो है, रिकॉर्डिंग है, लेयर है, और ये इसको आप एक्सपोर्ट करना बोलते हैं। जब पूरा video editing आपका हो जाएगा तो आप यहाँ से एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे तो सीधा यहाँ सेव करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ सेविंग का कुछ सेटिंग है, जैसे आप देख रहे हैं कि, कि आपको फुल एच डी में चाहिए, एच डी में चाहिए, एच डी में चाहिए, जो भी है आपका पिक्सल साइज़ क्या होना चाहिए, एफ पी एस रेट क्या होना चाहिए, वो सारा कुछ यहाँ पे सेटिंग है। आप यहाँ से सेव करेंगे, आपका प्रोजेक्ट जा कर के और आपका वीडियो जा कर के सेव हो जाएगा, एक्सपोर्ट हो जाएगा। यही है सेविंग का ऑप्शंस। इसको हम थर्ड और ये बेस्ट है एच डी और थर्टी बहुत अच्छा रहता है। आप चाहें तो इसको सिक्सटी तक ले जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे मीडिया है, जो मैंने आपको पहले ही समझा दिया है कि मीडिया क्या होता है, कैसे क्या करना है इसमें। बैक जाते हैं। इसके बाद लेयर। अब लेयर, लेयर मैंने आपको बताया था कि, कि लेयर होता क्या है, आपको पहले ही बता दिया था कि लेयर क्या होता है। जो ये लेयर, इसी को लेयर बोलते हैं। ये मास्टर लेयर हो गया और ये लेयर हो गया, या मास्टर क्लिप हो गया, ये सब क्लिप हो गया, जो भी आप समझते हैं। बट सेकेंड लाइन से सेकेंड लाइन थर्ड लाइन जो भी है वो लेयर में आता है। फर्स्ट लाइन मास्टर लेयर और मास्टर क्लिप आता है। ओके, तो इसको हम डिलीट करते हैं, यहाँ से समझते हैं। इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो कुछ भी जो भी ये पांचों ऑप्शन जो आपको दिख रहा है वो एज ए लेयर ऐड होगा। और इस पे जब हम क्लिक करेंगे इस वाले पार्ट पे, तो वो हमें मास्टर क्लिप में ऐड करके देगा, मास्टर लेयर में ऐड करके देगा। तो हम लेयर मास्टर मीडिया समझ गए हैं। अब हम लेयर समझते हैं। ये लेयर है, लेयर से हम यहाँ से कोई मीडिया चाहें तो एज ए लेयर ऐड कर सकते हैं। जैसे अगर मैं कोई चीज़ ऐड करना चाहूँ, इसको ऐड करना चाहूँ तो एज ए लेयर ये ऐड हो जाएगा। अब इसके साइज़ को हम घटा बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इफ़ेक्ट्स हैं कुछ जो आप यहाँ से इस लगा सकते हैं, आप जहाँ भी चाहें वहाँ पे। मैं अभी लेयर को डिलीट कर दे रहा हूँ और यहाँ से लेयर में आपको दिखाता हूँ इफ़ेक्ट्स कैसे डाल सकते हैं। तो चलिए मैं कोई इफ़ेक्ट्स, कोई भी इफ़ेक्ट्स आपका हो जो भी आप डाल सकते हैं। मैं लीनियर मास्क का इफ़ेक्ट्स डालता हूँ तो ये देख रहे हैं कि कटा हुआ दिख रहा है कुछ, तो इस तरीके का ही कुछ यहाँ पे आपको इफ़ेक्ट्स आपके वीडियो या फ़ोटो पे दिखेगा। जैसे मैंने ये डाला तो आप यहाँ से दिख रहे होंगे कि ये इस तरीके से है कि आप किसी चीज़ को हाइड करना चाहते हैं और इतने ही पार्ट को रखना चाहते हैं तो इस तरीके से आप हाइड कर सकते हैं। जो भी पार्ट को आप हाइड करना चाहें वीडियो में उस चीज़ को आप हाइड कर सकते हैं। तो ये एक मास्क की तरह, मास्क क्या होता है आप समझ गए होंगे। फेस पे आप फेस मास्क लगा रहे होंगे अभी तो भी समझ गए होंगे कि मास्क का क्या मीनिंग होता है। फेस पे लगा लिए, फेस को हाइड कर देते हैं या छुपा लेते हैं। तो इस तरीके से ये लीनियर मास्क है, आप इस तरीके से लीनियर मास्क को यूज कर सकते हैं। तो इसको मैं अभी डिलीट कर देता हूँ लीनियर मास्क को। इफेक्ट समझ गए कि कुछ और इसके बाद स्टिकर है, आप स्टिकर से आप यहाँ से चाहें तो कुछ स्टिकर अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ से एक स्टिकर ये ले लेता हूँ। तो आप समझ गए कि ये स्टिकर हमने वीडियो में ऐड कर दिया। इसके साइज़ को हम घटा बढ़ा सकते हैं। तो ये एक स्टिकर ऐड हो गया। इसके बाद मैं text, आप चाहें तो यहाँ पे कुछ लिखना है अपने वीडियो में तो आप लिख सकते हैं। तो और text, ये text हो गया। और text के यहाँ से अब ये प्रॉपर्टीज़ हैं जिसको आप कैसे यूज करेंगे वो वो आप यहाँ देख सकते हैं। जैसे इसका अगर आप कलर चेंज करना हो तो कलर चेंज कर दें, ओके बोलते हैं तो ये कलर चेंज हो गया। मैं आपको ये, इस आज सिर्फ यूज़र इंटरफेस बेसिक बता रहा हूँ कि कैसे इस kinemaster के यूज करते हैं। मैं तीन चार और वीडियो बनाऊंगा जिसमें लेयर, मीडिया, ऑडियो, रिकॉर्डिंग जो भी ऑप्शन है इसमें सारा कुछ पूरे ब्रीफ में समझाऊंगा, पूरे अच्छे तरीके से समझाऊंगा। आज सिर्फ मैं इसका बेसिक समझा रहा हूँ कि आप बेसिक कैसे लेयर, लेयर मतलब क्या, मीन्स क्या होता है, मीडिया क्या होता है, ऑडियो क्या होता है, रिकॉर्डिंग क्या होता है, और ये ऑप्शंस क्या है, जो इसका यूजर इंटरफेस है वो कैसा है और ऑप्शंस को कैसे यूज करते हैं। बेसिक ऑप्शंस को आप basic video editing आप सीख सकते हैं इससे, बट वी प्रॉपर सारा ऑप्शन को यूज करने के लिए मैं एक एक करके एक एक वीडियो बनाऊंगा। मीडिया के लिए अलग, लेयर के लिए अलग, ऑडियो के लिए अलग, इस तरीके से मैं एक एक वीडियो और बनाऊंगा, उसमें मैं सारा समझाऊंगा। क्योंकि अगर मैं एक वीडियो में बना गया तो ये तीन चार घंटे का वीडियो हो जाएगा, जो बहुत ही लंबा हो जाएगा। ये वीडियो भी लंबा हो रहा है, बट मैं आज कम से कम पूरा इंटरफेस और basic video editing KineMaster में आपको बताना चाहता हूँ। तो चलिए लेयर हो गया, ये आपने text देख लिया। अब ये हैंड राइटिंग है। हैंड राइटिंग में कुछ इस तरीके से ऑप्शंस आते हैं। आप बेसिक हैंड राइटिंग कैसे यूज़ करना है वो आपको मैं आपको बताता हूँ। जब आप कोई ट्यूटोरियल बनाते हैं या किसी चीज़ को कुछ समझाते हैं वीडियो में, आप देखे होंगे बहुत सारी जगह पे कि ऐसा एरो मार्क आ जाता है, ऐसा रेक्टेंगल आ जाता है, स्क्वायर आ जाता है, सर्कल आ जाता है। तो वो इसमें भी आप कर सकते हैं, आपको कोई दूसरे सॉफ्टवेयर का ज़रूरत नहीं। आप चाहें तो kinemaster में भी एडिटिंग के टाइम पे आप अपना ऐड कर सकते हैं। जैसे अगर मैं समझाऊं कि ये मैंने kinemaster में एक स्टिकर लगाया, तो इसके लिए मैं यहाँ से ऑप्शन पे जाऊँगा और मैं ये सेलेक्ट कर लिया, मान लीजिए एरो वाला, और यहाँ से मैं कुछ ऐसा कर लिया तो यहाँ से एरो आ गया। अब मैं बता सकता हूँ कि काइन ये मैंने स्टिकर लगाया, इसके विड्थ को घटा बढ़ा सकते हैं आप यहाँ से। अगर मैं अब दोबारा करके दिखाऊं तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये विड्थ घट गया। देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे और सारे ऑप्शन है, सर्कल है, स्क्वायर है, आ, सर्कल है, सारा कुछ है। तो आप इस तरीके से इसको कर सकते हैं। ये कलर चेंजिंग करने का है, कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से, आपको जो भी चाहिए। कलर मीन्स जो आपका ये सिम, जैसे अभी ब्लू है तो ब्लू हो रहा है, वैसे आपका जो भी कलर चेंज करना हो वो आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं। इरेजर टूल है और ये भी इरेजर टूल है।
ये इससे सारा कुछ डिलीट हो जाएगा और इससे आप पार्टिकुलर चीज़ डिलीट कर सकते हैं। जैसे ये मैं यूज करके, ये मैं यूज किया तो यहाँ से आप जो पार्ट डिलीट करना है उसको करेंगे, इससे डिलीट करेंगे तो जो भी आपने प्रीवियस किया है वो सारा एक साथ डिलीट हो जाएगा। और यहाँ से आप उसके इरेजर हो या ये सिंबल हो जो भी है उसके विड्थ लंबा विड्थ को आप उसके विड्थ को आप सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से कम ज़्यादा कर, कर सकते हैं। जैसे मैं अगर ये, अभी ये कर दूँ, आपने पहले देखा था कितना मोटा हो रहा था, लेकिन अगर अब भी करूँगा ऐड तो, तो आप देखिए कितना ये पतला हो रहा है। तो इस तरीके से आप विड्थ को कर सकते हैं। तो यही हैंड राइटिंग का यूज है kinemaster में। तो ये लेयर में आप सारा कुछ समझ गए होंगे। मीडिया, बट ये रिमेंबर कि ये सारा जो लेयर ऑप्शन पे क्लिक करके कुछ भी ऐड करेंगे वो लेयर में आएगा। अभी देखिए मैंने बताया था कि एक हो जाए दो हो जाए तो हैंड राइटिंग एक लेयर हो गया, स्टिकर एक लेयर हो गया, इफेक्ट्स एक लेयर हो जाएगा। इस तरीके से लेयर बाय लेयर आप ऐड कर सकते हैं। बट ये आपका मास्टर लेयर और मास्टर क्लिप है, ये आपका लेयर और सब क्लिप है। तो इस तरीके से ये लेयर हो गया। ये ऑडियो है, यहाँ से आप कुछ ऑडियो म्यूजिक जो भी आपका ऑडियो है उसको आप वहाँ से अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे जाएंगे जो आप प्रीव्यू,
यहाँ पर जा कर के आप प्रीव्यू देख सकते हैं, वो साउंड सुनाई दे रहा है। हम ऐड करेंगे और यहाँ नीचे देख रहे हैं लेयर में ऑप्शन में ऐड हो गया है। ये सारे इसके एल्बम्स हैं, फोल्डर्स हैं, म्यूजिक हैं। यहाँ से आप जा कर के और सारा भी रिकॉर्डेड है, म्यूजिक है, सॉन्ग्स है। तो इस तरीके से आप यहाँ से ऐड कर अपने प्रोजेक्ट में साउंड को ऐड कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे। इसको बंद करते हैं। रिकॉर्डिंग बटन कैसे अब रिकॉर्डिंग देखेंगे कि रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग करने के लिए ये स्टार्ट है, आप देख रहे होंगे। जब तक हम स्टार्ट पे क्लिक नहीं करेंगे रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं होगा। ठीक है, जब हम स्टार्ट पे क्लिक कर देंगे तो ये रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा। और स्टार्ट जब स्टार्ट पे क्लिक नहीं करेंगे तब आप ये जो आप बाहर देख रहे होंगे ये मेरे वॉइस, या आप जब बोलेंगे तो वॉइस को डिटेक्ट करता है, तो आपको पता सही लगेगा कि मोबाइल में सही वर्क कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो हम इस रिकॉर्डिंग करने के लिए जो ये लेयर देख रहे हैं यहाँ पे ऐड होगा। हम रिकॉर्डिंग यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए हम जो ये स्टार्ट बटन दिख रहा है इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ से अभी ये स्टार्ट हमारा चालू हो गया। आप यहाँ नीचे आकर के लेयर में देख सकते हैं रेड वाला, रेड कलर का ये ऑप्शन ऐड हो रहा है, मतलब ये हमारा वॉइस अभी रिकॉर्ड कर रहा है। और जब हम रिकॉर्ड कर लेंगे तो इस स्टॉप बटन पे जा कर के क्लिक कर देंगे, स्टॉप हो गया। अब नीचे देखिए हमारे लेयर में हमारे ये kinemaster में जो हमने अभी रिकॉर्ड किया है वो ऐड हो गया है। ठीक है।
तो आप ये समझ गए होंगे रिकॉर्डिंग ऑप्शन हम बंद करते हैं। और ये सारा ऑप्शन मीडिया कैसे यूज करते हैं, लेयर कैसे यूज करते हैं, लेयर क्या होता है, सब मैंने आपको बता दिया है, मीडिया भी बता दिया। उसके बाद जो ऑप्शन आता है ये ऑडियो का, ऑडियो भी बता दिया कि कैसे ऑडियो यूज करते हैं। इसके बाद रिकॉर्डिंग है, रिकॉर्डिंग कैसे करते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। ये एसेट है, ये प्ले है, ये लेयर है, मास्टर क्लिप है। ये हम प्ले करके यहाँ से देख सकते हैं। हमारा ये टाइमलाइन पे अभी देखिए हमारा वीडियो प्ले हो रहा है, आपको दिख रहा होगा प्लेयर जो है वो आगे की ओर बढ़ रहा है। तो ये प्ले ऑप्शन था जहाँ से हम प्ले करके देख सकते हैं। बाकी ये सारे लेयर्स हैं, आप वो सब कुछ मैंने आपको ब्रीफ कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ आपको बेसिक एडिटिंग जो kinemaster में होता है वो आपको समझ में आ गया होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।